नमस्कार दोस्तों, मैं kuldeep saluja इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि क्या सीढ़ियों के नीचे टॉयलेट बनाया जा सकता है कि नहीं। दोस्तों, कई विद्वान लोग, वास्तुविद अपने वीडियो में बताते हैं, उन्होंने अपनी किताबों में लिखा है कि सीढ़ियों के नीचे टॉयलेट नहीं बनाना चाहिए, ये बहुत अशुभ होता है। और उसके अलग-अलग लॉजिक देते हैं। कोई साइंटिफिक लॉजिक देने की कोशिश करता है, कोई कि स्ट्रेस आता है, सीढ़ियों में भी स्ट्रेस होता है और आप बैठते हैं उसको आपको भी स्ट्रेस आता है तो हार्ट की प्रॉब्लम होती है। आप ऊपर जाना चाहते हैं, सीढ़ियाँ ऊपर ले जाती हैं और टॉयलेट नीचे, तो आप ऊपर उसके ऊपर से जा रहे हैं, वो शुभ नहीं है। आप घर से बाहर जा रहे हैं, किसी शुभ काम के लिए जा रहे हैं, जॉब पर जा रहे हैं, आप ऊपर से उतर के उस पर से होके जाते हैं तो वो भी शुभ नहीं है। तो अपने अपने सबके लॉजिक है। ठीक दोस्तों, देखिए, प्राचीन काल के जो ग्रंथ हैं उसमें कहीं भी टॉयलेट का जिक्र नहीं है। क्यों? कि टॉयलेट उस वक्त लोग जंगलों में जाया करते थे। उसके बाद जब बस्तियां बहुत छोटी थी और आबादी बहुत कम थी तो जंगलों में चले जाते थे। अब बस्तियां बढ़ने लगी तो घरों के पीछे थोड़ी जगह होती थी या सार्वजनिक जगह बन जाती थी, वहाँ पर टॉयलेट होते थे। उसके बाद और बस्तियाँ घनी हुई तो घर के अंदर टॉयलेट बनने लग गए। ठीक, अब क्या हो गया है कि आबादी बढ़ गई है, शहर में बहुत आबादी होने के कारण, और प्लाट छोटे होते जा रहे हैं। उस केस में बीस पचास का प्लाट है, तीस पचास का प्लाट है, चालीस साठ का प्लाट है। अब उसमें चाहते हैं लोग कि परिवार है, दो बच्चे हैं, मेहमान आते हैं तो दो तीन टॉयलेट हो। और आजकल अटैच टॉयलेट का रिवाज है, सब चाहते हैं अटैच टॉयलेट हो। इस स्थिति में जहाँ जगह मिलती है, घर में उचित जगह मिलती है, वहाँ टॉयलेट बना लिया जाता है। अब जो वास्तुविद होते हैं, जो किसी के यहाँ जाते हैं और वो देखते हैं, किसी ने बुलाया कि उसको समस्या है, और जाके देखते हैं उसके घर में और देखते हैं कि सीढ़ी के नीचे टॉयलेट है, तो अरे सब आपके घर में बहुत बड़ी गलती है कि सीढ़ी के नीचे टॉयलेट है। या ईशान कोण में टॉयलेट, वहाँ के लिए भी ऐसे ही बोलते हैं, और सीढ़ी के नीचे टॉयलेट है, बड़ा बड़ा बहुत अशुभ है। और लोगों ने कईयों के टॉयलेट तोड़वाए हैं। कईयों ने जब तोड़ने के लिए कोई राजी नहीं होता, परेशान है, तो बोलते हैं फिर एक काम करते हैं, इसका उपाय करते हैं। तो सेलो टेप जो आते हैं, कलर की पट्टी, वो कमोड के आसपास चिपका देते हैं। कुछ लोग तो लाल पट्टी, कोई पीली पट्टी, सब अलग मैंने देखे हैं। कई लोगों ने मुझे बुलाया जिनके घर में समस्या थी, तो उनके यहाँ टॉयलेट थे और जब देखा तो उन टॉयलेट के वो जो कमोड का है नीचे ज़मीन पर पीली पट्टी लगी हुई है, कल लाल पट्टी लगी हुई है। तो कई जगह मैंने देखा टॉयलेट के ऊपर छत पे पिरामिड लगे हुए हैं, पट्टियाँ लगी हैं पिरामिड की, और वो लगा के चले गए, हुआ कुछ नहीं फ़ायदा उनको, तो ही बुलाया ना, उनके घर में सब है। उसके बाद उन्होंने मुझे बुलाया।
ठीक। अच्छा, कहीं उन्होंने चुंबक लगा रखे, दरवाजे पे चुंबक, अंदर चुंबक, बाहर, बोले ये नेगेटिव एनर्जी खींच लेता है। सबके अपने अपने तर्क हैं इसके ऊपर, ठीक है कि नहीं। इस सबके तर्क हैं। जैसे स्थिति ऐसी, जैसे कोविड हुआ था ना, तो कोविड में क्या था कि जो राय दो, जैसे एक बार आगे प्याज कच्चा खाने से जो है उसको कोविड नहीं होता है, कईयों ने खूब प्याज खाया कच्चे, उसके बाद भी उनको कोविड हुआ। और तरह तरह के कि दवाइयाँ काढ़े लिए गए, पर अल्टीमेटली पता लगा कि जो गलती है कि जो स्टेरॉइड्स हैं तो इसमें लंग्स में इन्फेक्शन होता है, तो स्टेरॉइड्स लेने से वो समस्या हल हो सकती है, ठीक है ना। उसी प्रकार अब क्या हो रहा है कि टॉयलेट को लेके किसी को आइडिया नहीं है, कोई शास्त्रों में लिखा नहीं है। और एक बात और बता दूं, ये मेरी किताब है वह संपूर्ण साइंटिफिक vastu, complete scientific vastu, इसमें भी टॉयलेट के बारे में जिक्र, सब चीज़ का जिक्र है, पर किसी समस्या में टॉयलेट का जिक्र नहीं है कि ये समस्या इस टॉयलेट के कारण आ रही है, ठीक है ना। होता क्या है कि जब किसी घर में जाते और देखते हैं कि समस्या है और टॉयलेट सीढ़ी के नीचे बोल देते हैं आपके घर में इसके कारण समस्या है। दोस्तों बता दूं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। समस्या टॉयलेट के कारण नहीं होती, समस्या होती है कहीं और, क्योंकि आपको आदमी छोटी मोटी समस्या के लिए नहीं बुलाता है। आप डॉक्टर पास सो के बुखार पे नहीं जाते हैं, आप डॉक्टर पास जब जाते हैं जब आपका बुखार जो है 102, 3, 4 पे जा रहा होता है। इसका मतलब इसी प्रकार आपके घर में समस्या ज़्यादा तो आपको बुलाया गया, और उसके अंतर्गत देखा जाए तो फिर टॉयलेट इतनी बड़ी बात नहीं है। वो समस्या होती है नॉर्मली, समझ लीजिए ये एक घर का प्लान है, तो समस्या होती है साउथ वेस्ट, यहाँ ज़मीन नीचे हो, ज़मीन में गड्ढा हो, ईशान कोण कटा हुआ हो, बड़ी समस्या होती है, ठीक है ना। इसके कारण वो आती है। जैसे ये एक प्लान है, ये वास्तुनुकूल प्लान है, इसमें गेस्ट टॉयलेट दिया सीढ़ी के नीचे, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। टॉयलेट दिक्कत जब देगा कि अब ये जो टॉयलेट है ये वेस्ट में बना है और वेस्ट नीचा नहीं होना चाहिए। अब इसमें कंडीशन है कि यहाँ पर जो टॉयलेट बनेगा वहाँ पर गड्ढा ना हो, इसके लिए वॉल माउंटिंग कमोड लगाना पड़ेगा और फ्लोर लेवल घर के बाकी फ्लोर लेवल के बराबर करना पड़ेगा। इसका पानी बह के कभी धुलाई सफाई वफाई करें बाहर ना, तो यहाँ पर एक पट्टी लगानी पड़ेगी राइजर दो इंच का। कमोड जो लग गया वॉल माउंटिंग लग गया, दीवार पे जाके नीचे उतर जाएगा कमोड, ज़मीन में गड्ढा नहीं होगा, तो ये टॉयलेट बिल्कुल दिक्कत नहीं दे सकता है इससे कोई। क्योंकि आपको जब चार पांच टॉयलेट बनाना है तो आपको ध्यान रखना होगा, यदि आपका साउथ में, वेस्ट में और साउथ में, और यहाँ तक, ये समझ लीजिए यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यूँ होके यहाँ से यहाँ तक बन रहा है टॉयलेट, तो आपका ज़मीन नीचे नहीं होनी चाहिए, समस्या वहाँ पर है। अब वो सीढ़ी के नीचे हो, सीढ़ी के अलावा कहीं पे भी बनाओ, ठीक। हाँ, नॉर्थ में यहाँ से लेकर ईस्ट में यहाँ तक यदि टॉयलेट आता है कहीं पर, ईशान में नहीं बनना चाहिए, क्योंकि ये, ये जो है पवित्र स्थान माना जाता है, ये पूजा का स्थान होता है। आप यहाँ के बनाते हैं और यहाँ आपका टॉयलेट दो इंच नीचा भी है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ आपने यहाँ पर जो टॉयलेट बनाया तो वो जो है इंडियन स्टाइल बनाया और आपने ऊंचा कर दिया, आपने टॉयलेट यहाँ, यहाँ सीढ़ियाँ भी हैं, सवाल है सीढ़ियाँ भी हैं, या सीढ़ी बनी है उसके टॉयलेट है और वो आपने ऊंचा कर दिया थोड़ा सा, वो गलती हो सकती है। और ज़्यादातर जब जो नीचे बनते हैं सीढ़ियों के नीचे तो हाइट तो कम मिलती है, तो सामान्यतः हमें छः आठ इंच ज़मीन नीचे करना पड़ती है। अब आपने यहाँ बनाया तो ज़मीन नीचे हुई तो दोष उसका आ रहा है। आप टॉयलेट सीढ़ियों के नीचे बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी, पर शर्त यह है कि यदि आप पश्चिम में बनाते हैं, दक्षिण में बनाते हैं तो आपके टॉयलेट का फ्लोर लेवल घर के फ्लोर लेवल के बराबर होना चाहिए। और आपको यहाँ इंडियन स्टाइल ना बनाते हुए आप वॉल माउंटिंग कमोड लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। एक बात। दूसरी बात, अब ये घर है, इस अब ये सेप्टिक टैंक है, सेप्टिक टैंक की जगह जो बनेगी, कोई गड्ढा जो बन सकता है यहाँ से लेकर यहाँ तक बन सकता है, यहाँ तो सेप्टिक टैंक यहाँ बनता है, सेप्टिक टैंक यहाँ कहीं बनता, क्योंकि ये अंडरग्राउंड फ्रेश वाटर का टैंक की जगह है। अब यहाँ है और आपने ये दक्षिण मुखी है, आपने कार पार्क करी, यहाँ लाके कार पार्क कर दी, अब आप कार तो यहीं से निकालेंगे, ठीक है कि नहीं? जब कार यहीं से निकालेंगे तो, तो देखा फिर आप तो जो टॉयलेट तो ठीक है कमोड होता है, यहाँ दूसरा इंडियन स्टाइल भी हो तो फ्लश हो जाता है, तो उसमें गंदगी है तो नहीं है, गंदगी इकट्ठी तो यहाँ हो रही है, आप इसके ऊपर से जाते हैं। और दोस्तों एक बात बताइए, जो आजकल सिस्टम आ गया, कमोड है और आप फ्लश करते हैं, फ्लश कर देते हैं, वहाँ कोई गंदगी नहीं होती है, पाइप से पूरा बाहर निकल जाता है। और थोड़ी बहुत विष्ठा तो हर शरीर में है, हर आदमी के शरीर में थोड़ी बहुत विष्ठा होती है, उस विष्ठा से आप मंदिर भी जाते हैं, हर जगह जाते हैं, ठीक है ना। ये सब भयभीत करने वाली बातें हैं। मुझे कई जगह जाने का मौका मिला है, मैंने कई घरों का vastu किया है। मेरे खुद के घर में, जब जिस पुराने घर में मैं रहता था, वो भी अच्छा घर था मेरा पुराने, मतलब अब मैं सात आठ साल से नए घर में रह रहा हूँ, वहाँ टॉयलेट उसके नीचे था, कोई दिक्कत नहीं आई। और मैं जहाँ गया हूँ उनके घरों में, उनके घर में दिक्कत टॉयलेट सीढ़ियों के नीचे नहीं, उनके घर में गलतियाँ निकली इन इन हिस्सों में। साउथ वेस्ट नीचा हो रहा है, साउथ वेस्ट बढ़ रहा है, अग्नेय बढ़ रहा है, ये हिस्सा ऊंचा हो रहा है, गलतियाँ इस टाइप की मिली हैं। और मुझे एक दिक्कत भी आती है, जिन्होंने vastu के बारे में थोड़ी जानकारी हासिल कर रखी होती है, वीडियो देख रखे होते हैं, किताबें पढ़ रखी होती हैं, उन्होंने इतना गलत सलत पढ़ रखा होता है, पहले तो उनको समझाने के लिए पहले उनके दिमाग में जो भरा हुआ है उसे डिलीट करना पड़ता है। मैं उनसे कहता हूँ कि आपके साथ एक बात अच्छी और एक बात ख़राब है। अच्छी है कि मैं vastu की बात समझाता हूँ, आप एकदम समझ जाते हैं। दिक्कत यह है कि जो आपने पहले से दिमाग गलत भर रखा है उसको डिलीट करने में बहुत टाइम लगता है, फिर आपको लॉजिक के साथ पूरा समझाना पड़ता है। और प्रभु कृपा से मैं समझा लेता हूँ। और मेरा अनुभव है, मेरा अनुभव यह है कि सीढ़ियों से टॉयलेट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हाँ, जो बाकी बातें मैंने बताई हैं कि ये ध्यान रखिए उसका फ्लो लेवल कैसा क्या, वो महत्वपूर्ण है, उसका ध्यान रखते हुए आप सीढ़ी के नीचे टॉयलेट बनाइएगा। ये मेरा अनुभव है। इसके बाद हाँ, एक और बात, बहुत से लोग बोलते हैं सब हमारा टॉयलेट यहाँ पर है और सीढ़ी के नीचे, हम इसको यूज नहीं करते हैं। आप एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग ऐसी जगह रहते हैं जहाँ ऊपर भी कोई रहता है और वो यूज कर रहा है और आप नहीं कर रहे हैं, तो भाई उसकी ड्रेनेज तो चल रही है ना वहाँ, तो ये भी इलॉजिकल बात है। बहुत से लोग बोल आते हैं कि सब आप टॉयलेट यूज मत करना, ठीक है ना, आप यहाँ सामान रख दो, उसको स्टोर बना दो। अरे भाई वो टॉयलेट तो वहीं पर है ना, आपने स्टोर शब्द कह दिया, टॉयलेट शब्द हटा दिया, स्टोर शब्द कह दिया, ठीक, वापरेंगे भी नहीं, बात सही है, पर उस पर लाइनें तो चल रही हैं, ऊपर से तो कोई आ रहा है, पाइपलाइन में आ रहा है, वेस्ट आ रही है। तो दोस्तों ये मेरा अनुभव है, मेरा अनुभव ये कहता है, और प्रभु कृपा से बहुत अड़तीस तीस एक साल हो गए मुझे मेरे अनुभव में, जिनके टॉयलेट सीढ़ियों के नीचे थे उनके यहाँ यदि समस्या थी तो सीढ़ी टॉयलेट सीढ़ी के नीचे इस कारण नहीं थी, समस्या कहीं और थी, ठीक है ना, तो दो और थी, मतलब उसके कारण नहीं थी। दोस्तों ये मेरा अनुभव है, आप भी अनुभव करिए, और आपको यदि मेरी बात लॉजिकल लगती है, सही लगती है, तो मेरी बात मानिए कि आपके यहाँ यदि सीढ़ी के नीचे टॉयलेट है, उसका लेवल देख लीजिए कैसा क्या है, और आप उसको वापरिए, कोई समस्या नहीं आएगी। मेरा पूरा विश्वास है, मेरा ये अनुभव कहता है। नमस्कार।